तो फ्रेंड्स, आज मैं लेके आई हूँ आपके लिए एक नई डिसेंट रेसिपी nankhatai. तो हमारे यहाँ तो nankhatai sweets बोलते हैं, आपके यहाँ क्या बोलते हैं I don't know, please comment करके ज़रूर बताएं कि आपके यहाँ क्या बोलते हैं। तो इसे nankhatai के बिस्किट भी बोलते हैं आ, हमारे यहाँ पर। और तो देखिए, सबसे पहले मैं दिखा देती हूँ, हमारी जो nankhatai होगी तो दोनों तरफ से ही सिकी हुई होंगी और ये बिगर ओवन के बने हुए हैं। कढ़ाई में ही हमने इनको बनाया है, हमने इसमें ओवन का यूज नहीं किया है, ना ही। और कढ़ाई में किस तरह से बनाया है, स्टीम दे करके हमने ये बनाया है। तो आपका टाइम बिना वेस्ट किए चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो मैंने चीनी पीस ली थी, ये एक कटोरी बाउल मैंने चीनी लिए है, थोड़े से ड्राई फ्रूट लिए हैं। तो ये देखिए बेसन लिया है, जितनी चीनी है उससे कम है। ये देखिए ये मैंने सूजी ली है और ये देखिए मैदा है। तो मैदा पूरी, अब मैं क्या करती हूँ, एक बाउल लेती हूँ, उसमें मैंने शुगर जो पिसी हुई चीनी थी वो ऐड कर दी है। अब इसमें मैं घी ऐड कर रही हूँ। घी ऐड करूँगी मैं, चीनी जितनी चीनी की मात्रा है उतना ही हम घी लेंगे, क्योंकि इससे क्या होता है, हमें एक टेक्सचर तैयार करना है, हमें एक डो तैयार, मतलब बिल्कुल ही अच्छे से इसे चला लेना है। इतने अच्छे से दोस्तों इसको चलाने है जितना कि एक लोनी में चलाते हैं ना, एक लोनी हो जाती है जिस रूप में, इस तरीके से हमें चलाना है। तो फाइनली इसका जो जब चलाते रहेंगे चलाते रहेंगे तो एक लोनी की कलर में ये हो जाएगा और उसी तरीके से थोड़ी पिलपिली सी हो जाएगी। तो आप देख सकते हो, देखिए मैंने कितने करीब करीब पाँच सात मिनट तक चलाना है। मैं तो इसे स्पून की मदद से ही चलाया है, आप इसको जो होता है ना मिक्स करने का, उससे भी चला सकते हैं। तो देखिए मैंने अब ये पाँच सात मिनट के लिए रख दिए हैं। चलिए इतने बाकी का सामान तैयार कर लेते हैं। तो मैंने क्या किया, एक थाली ली है और छन्नी ली है। तो दोस्तों अब मैं क्या कर रही हूँ, ये पूरा भर के बाउल एक कटोरी मैदा है ये छान रही हूँ और उससे कम सूजी है, आधी बाउल सूजी है ये, तो ये भी लिया है। आधी बाउल मैंने क्या किया है, बेसन लिया है। तो बेसन आप मोटा भी ले सकते हो और बारीक भी ले सकते हो, आ, इसमें कोई मनाही नहीं है कि मोटा लेना है बारीक लेना है। तो अजंता का हमने ये लिया है, अजंता का बेकिंग पाउडर। तो देखिए मैंने अब क्या करना है, ये इलायची ले रही हूँ, इसे ऐड कर लेना है। इलायची से क्या होता है, अच्छा खाने में टेस्ट अच्छा आ जाता है। अब मैं इन सब चीज़ को उसी टेक्सचर में ऐड कर रही हूँ जो मैंने रखा था सात आठ मिनट के लिए।
घी का और चीनी का, तो उसमें मैं हल्के हाथों से हाथों से करना है तो हाथों से कर लीजिए, चम्मच से करना है चम्मच की हेल्प से तो चम्मच की हेल्प से कर लीजिए। बिल्कुल हल्के हल्के हाथों से आपको ये एक डो तैयार कर लेना है। तो देखिए आटा की तरह गूंथना नहीं है बिल्कुल भी, ये बिल्कुल नहीं गूंथना है, बिल्कुल सॉफ्ट हाथों से ये आपको तैयार कर लेना है एक डो। तो देखिए जहाँ तक मुझसे चम्मच से हुआ है वहाँ तक मैंने चम्मच से किया है, बाकी मैंने हाथों से सॉफ्ट सॉफ्ट हाथों से ये गूँथ के एक डो तैयार कर लिया है। अब क्या करेंगे, इसको 10 मिनट के लिए रख देंगे ताकि ये मिक्स हो जाए अच्छे से। तब तक हम क्या कर लेते हैं, एक कढ़ाई लेंगे और एक कढ़ाई में क्या करेंगे, दस मिनट हो चुके हैं देखिए दोस्तों। अब क्या कर रहे हैं हम, इसको लंबी लंबी सेफ देंगे। आप nankhatai की जो भी सेफ देना चाहो दे सकते हो, मैं तो इसकी लंबी लंबी सेफ दे रही हूँ, लड्डू वाली सेफ। तो ये बड़ी बड़ी शॉप्स पर लड्डू वाली सेफ्स की मिलती है nankhatai, तो मैं इसको वही सेफ दूंगी। तो आप अच्छे से जो भी सेफ देना चाहते हो अपनी इच्छा से वो दे सकते हो। तो फ्रेंड्स देखिए इस तरीके से इसे बिल्कुल सॉफ्ट हाथों से बना के तैयार कर देनी है और बिल्कुल चम्मच की हेल्प से हमें इक्वल लेनी है ताकि छोटा और बड़ी ना हो। मैंने ये पहले बना के देख ली थी, गोल गोल जो दो दो रखी हैं, तो आपको इसी तरीके से पहले बना के देख लेनी है। अगर ठीक बनती है तो फिर आगे का प्रोसेस आपको पूरा करना है। तो फ्रेंड्स देखिए अभी आप देख सकते हो मैं इसको बाकी को भी बना रही हूँ। तो इसी तरह से लंबी लंबी सेफ सेफ में मैं सारी nankhatai तैयार कर लूँगी। तो फ्रेंड्स ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है, मुझे तो बहुत ही पसंद है। और मैंने इसमें देसी घी यूज किया है। अगर आप देसी घी यूज नहीं करना चाहते या फिर नहीं कर कर सकते हैं तो बजट के अकॉर्डिंग आप डालडा यूज कर सकते हैं और तो हल्का सा रिफाइंड भी यूज कर सकते हैं डालडा के साथ में। तो देखिए आप क्या करेंगे, अब मैंने एक स्पून ली है, स्पून की हेल्प से मैंने इसमें हल्के हल्के लाइट डार्क डार्क सर्कल्स निकाल दूंगी। इसमें मैं लाइट बिल्कुल हल्के हल्के हाथ से निकालनी है, निशान कर दूंगी। तो इससे क्या होगा, इससे हमारा लुक जो होगा और भी प्रीटी होगा, प्रीटी और सुंदर दिखेंगी। तो फ्रेंड्स ये खाने में बहुत ही सॉफ्ट और बहुत ही अच्छी लगती हैं। आप यकीन नहीं मानी, यकीन मानिए तो एक बार बनाएंगे दोबारा भी इसको इसी तरीके से बनाएंगे। और सबसे पहली बात है कि मैं इस रेसिपी को बगैर ओवन के बनाऊंगी, तो कैसे कढ़ाई में बनाऊंगी, क्योंकि ओवन जो होता है वो हर किसी के पास नहीं होता है। तो इसलिए मैं आपको ये कढ़ाई में ही बनाऊंगी, कढ़ाई में स्टीम दे करके कि किस तरीके से बनाते हैं आज मैं आपको अपनी इस वीडियो में बताने वाली हूँ। तो फ्रेंड्स मैंने क्या किया है, जो ड्राई फ्रूट्स थे वो सभी को मैंने अपनी nankhatai पर ऐड कर दिया है।
तो ड्राई फ्रूट ऐड करने के बाद देखिए इसका जो लुक है कितना अच्छा आया है। तो फ्रेंड्स अब मैंने क्या किया है, मेरे मैंने एक जुगाड़ किया है, पेन ली है, उस पर मैंने स्पून रख दी है, स्पून के ऊपर मैंने अपनी nankhatai रख दी है। और अब क्या करूँगी, मैं गैस ऑन कर दूँगी और गैस ऑन करके इस अपनी कढ़ाई को गैस पर रख दूँगी। तो शुरू शुरू में जब तक कढ़ाई तेज़ गर्म नहीं होती जब तक तो तेज़ ही गैस रखनी है और फिर इसको मीडियम कर देना है। तो अब मैं क्या करूँगी, मैं इसको बंद कर दूँगी ताकि भाप बाहर ना जाए। मैंने ये बंद कर दी है और क, और इसको कम से कम आधे घंटे के बाद मैं इसको ओपन करके देखूँगी। बीच बीच में देखते रहना है ताकि हमारी nankhatai जल ना जाए, इसलिए। तो फ्रेंड्स देखिए 10 मिनट हो चुकी, अब मैं क्या कर रही हूँ, इसमें बिल्कुल मीडियम कर दिया है गैस। तो अब मैं क्या करूँगी, आधा घंटा हो चुका है फ्रेंड्स। अब मैं इसे चेक कर रही हूँ कि हमारी जो nankhatai है, nankhatai की सिचुएशन क्या है, यानी कि बनी है वो रेडी है या नहीं है। तो मैंने जो देखा है यहाँ पर हमारी रेड बिल्कुल nankhatai बनके तैयार हो गई है। हमारी जो nankhatai बिल्कुल बनके तैयार हो गई है। हम क्या करेंगे, हम इसको आराम से निकाल लेंगे। तो आ, हम ये गरम है बहुत बहुत ज़्यादा, तो मैंने कपड़े की हेल्प से मैं पकड़ करके इसको दिखा रही हूँ आपको। आप देख सकते हो कि बनके कितनी खिली खिली और अच्छी हो गई है। तो दोस्तों मैंने मैं थोड़ा स्पेस कम दे पाई हूँ, आप ये गलती ना करें, थोड़ा स्पेस ज़्यादा ही रखें nankhatai में। तो देखिए हमारी जो nankhatai है वो कितनी अच्छी और फूली फूली बनके तैयार हुई है। ये खाने में बहुत ही टेस्टी और मज़ेदार लगती हैं। आप एक बार बना करके इस तरह से खाएंगे तो दोबारा ये देखिए मैंने आपको एकदम फोड़ के दिखाई है तो कितनी सॉफ्ट है ये। और इसको मैं दिखा रही हूँ कि कितनी अच्छे से ये सिकी है, बिल्कुल बहुत ही अच्छे से ये दोनों तरफ से सिक गई हैं। ये मैं दोबारा भी फोड़ के दिखा रही हूँ कितनी सॉफ्ट तरीके से ये बनी है। तो देखिए फाइनली आपको हम देखिए कितना अच्छा लुक है और कितने अच्छे से ऊपर से भी सिक गई हैं। अगर हमारे पास ओवन होता तो ओवन से क्या होता है, दोनों तरफ से ही सिक जाती है, लेकिन ये हमने कढ़ाई में बनाई है तो एक ही तरफ से हमारी अच्छे से सिकी है और ऊपर से भी हमारी अच्छे से सिक गई हैं। अगर आप मेरे तरीके से बनाएंगे तो दोनों तरफ से सिक जाएगी। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए तो लाइक करना। थैंक।